मिरर को लेकर घर में बहुत confusion होते हैं, कहां लगाएं? मिरर हम कैसे लगाएं? मिरर वास्तु में बहुत significance रखता है, क्योंकि मिरर में बहुत capabilities होती है positivity और negativity को reflect करने के लिए अगर आप गलत तरफ लगाएंगे, definitely problems होती है, अगर आप सही तरफ लगाएंगे, तो उसके हिसाब से आपकी वास्तु की remedies भी हो जाती है अब first principle यह कहता है, कि वास्तु के हिसाब से mirror जो है, वो घर के north और east की wall पे लगना चाहिए आपकी master bedroom में कोई भी mirror open नहीं होना चाहिए, अगर आपका master bedroom southwest में है, तो definitely आपके room में कोई भी mirror exposed नहीं होना चाहिए अगर कोई exposed mirror है, कोई और जगे नहीं है रखने की, तो उसको cover करके रखिए और अगर आपके पास कोई dressing area है, या कोई ऐसी almira है, जिसके अंदर आप mirror लगा सकते हैं, तो that will be a better option सबसे important चीज़ आपको देखनी है कि mirror में reflect क्या करता है अगर आपका bed reflect करता है, तो ये बहुत बड़ा वास्तुदोश है, ऐसे कमरों में रहने वाले लोगों को हमेशा problem रहती है और अगर कोई young couple का bed reflect करता है, तो definitely misconceptions, non-conceptions के issues बहुत रहेंगे क्या reflection ऐसी जगे पर लगाई है, जहां पर कि positivity reflect करें, आपके पास कोई अच्छे plants है, कोई सुन्दर सा corner है, लेकिन लगाना हमेशा north या east की wall पर है mirror Kids room में mirror कभी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि kids room में mirror लगाने से उनके concentration में बहुत effect पढ़ता है एक और important point है कि mirror कभी भी तूटा हुआ नहीं होना चाहिए, बहुत बार ऐसा होता है, cracked mirror होता है, सालों साल लोग के घर में लगा रहता है, लोग ध्यान भी नहीं देते हैं तो इस तरीके के जो mirrors है वो बहुत negative energies generate करते हैं अज़कल एक बढ़ा नया fashion है, beds में mirror लगते हैं, headrest में mirror लगते हैं, ceilings में mirror लगते हैं, but that is very wrong अगर आप bed में, अगर आपके bed के headrest में mirror है, तो आप देखेगा, नींद में बहुत issues रहते हैं, बहुत restlessness रहती है similarly, जो ceilings में mirror लगते हैं, वो भी बहुत गलत होते हैं, क्योंकि आपका पूरा का पूरा bed उसमें reflect करता है अब आप देखेंगे, TV screen भी जो होती है, वो एक mirror की तरह काम करती है So, if you have a television in your room, make sure you cover it when not in use, because it also acts like a mirror एक बहुत important point बताऊंगी, कि entrance पे कभी भी mirror नहीं लगाना चाहिए Mirror भी और कोई भी ऐसी चीज जो थोड़ा सा भी reflection create कर रही है इस परकार की चीज़े entrance पे avoid करनी चाहिए Otherwise, आपकी जुतनी भी energies हैं, वो वापिस reflect back हो जाएंगी So, mirror का उपियोग अपने घर में बहुती सोज समझ के और ध्यान पूर्वक करिए